दोस्तों PLC के नेक्स्ट tutorial में आपका स्वागत है। इस tutorial में हम PLC के अंदर जो Watchdogtimer होता है उसके फंक्शन के बारे में समझेंगे। तो PLC के अंदर जो Watchdogtimer होता है इसका जो फंक्शन होता है वो होता है प्रोसेसर की working को मॉनिटर करना। नॉर्मल फंक्शन में जो प्रोसेसर होता है वो क्या करता है कि रेगुलरली जो Watchdogtimer होता है उसको रीसेट करता रहता है। जैसे कि हम जैसे कि हमें पता है कि जो एक स्कैन साइकिल होता है उसको एग्जीक्यूट करने के लिए प्रोसेसर को लगभग 100 मिली सेकेंड का जो है वो टाइम लगता है। तो प्रोसेसर क्या करता है कि सारे काम जो है PLC के अंदर करता है और Watchdogtimer को रीसेट करता रहता है पल्स देके। बट अगर प्रोसेसर को कई बार किसी इंस्ट्रक्शन को करने में अगर ज़्यादा टाइम लग गया, कोई एरर आ गई, प्रोग्राम में कोई एरर आ गई और प्रोसेसर को ज़्यादा टाइम लग गया उस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने में, तो क्या होगा कि जो प्रोसेसर रीसेट कर रहा था Watchdogtimer को वो नहीं कर पाएगा। उस केस में क्या होगा, Watchdogtimer क्या करेगा, 100 मिली सेकेंड के बाद एक पल्स जनरेट करेगा और प्रोसेसर को रीसेट कर देगा और प्रोसेसर जो है वो दोबारा अपनी नॉर्मल फंक्शन में आ जाएगा। और इसके साथ ही एक एरर जनरेट करेगा जिससे यूज़र को पता चलेगा कि PLC में कोई एरर आई थी। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि Watchdogtimer का यूज़ PLC के फंक्शन को ज़्यादा रिलायबल करने के लिए बनाया जाता है। अगर हमारी PLC के अंदर पावर सप्लाई जा रही है तो PLC नॉर्मली फंक्शन कर रही है या नहीं कर रही, ये जो चीज़ है वो मॉनिटर करता है Watchdogtimer.